नमस्कार, Panchayati Times में आपका स्वागत है और मैं हूं कमल सिंह। 2018 का उपचुनाव जिसे 2019 की लोकसभा चुनाव के शक्ति प्रदर्शन के रूप में देखा जा रहा था, एक रणनीति का जो पहला कदम था उस नज़रिए से देखा जा रहा था 2018 के उपचुनाव को। 2018 में तकरीबन चार लोकसभा सीटें और 10 विधानसभा सीटों पे उपचुनाव हुए और इस उपचुनाव के नतीजे जो आए उसमें मोदी लहर गायब होती हुई नजर आई। विपक्ष की रणनीति या ये कहें कि विपक्ष का जो महागठबंधन का प्लान था वो मोदी के आगे कहीं बहुत आगे नजर आता दिखा और मोदी लहर जो है उसके आगे फीकी नजर आई। जो उपचुनाव के नतीजे आए हैं वो ये नतीजे, हम नतीजों की अगर बात करें, कैराना की जो लोकसभा सीट थी उस पर तवज्जो हसन जी थी, आरएलडी की प्रत्याशी थी। नूरपुर विधानसभा से समाजवादी पार्टी के नैमुन हसन जीते। पालघर महाराष्ट्र से बीजेपी ने जीता है। वहीं पलुस कवेड़ा महाराष्ट्र से विश्वदास कदम जो कि कांग्रेस के प्रत्याशी हैं। भंगारा गोंदिया महाराष्ट्र, यहाँ पे एनसीपी के मधुकर कुकड़े जीते हैं। सिल्की झारखंड की बात करें तो यहाँ पे जेएमएम की सीमा देवी जीती हैं। कोमिया झारखंड से भी जेएमएम की ही बबीता देवी जीती हैं। दो, दोनों झारखंड की दोनों सीटों पे जेएमएम का दबदबा रहा है। बीजेपी यहां से भी साफ नजर आई। अम्पती मेघालय की बात करें तो यहां पे कांग्रेस ने अपना दबदबा जारी रखा और कांग्रेस ने अम्पती की सीट जीत ली है। यहाँ पे मियानी डी सीरा जो थे वो कांग्रेस के टिकट पे जीते हैं। थराली उत्तराखंड की ये एक सीट रही है जिसे बीजेपी बचाने में कामयाब रही है। यहाँ पे मुन्नी देवी शाह जो हैं वो बीजेपी के टिकट पे ये सीट जीती हैं। 2018 के उपचुनाव के नतीजे कुछ इस तरीके से रहे कि बीजेपी फिसड्डी नजर आई। बीजेपी ने अहम जो दो सीटें थी उत्तर प्रदेश की नूरपुर विधानसभा और कैराना लोकसभा की सीट, वहां पे बीजेपी ने अपनी पूरी ताकत झोंक दी थी। प्रधानमंत्री ने भी वहां पे रैलियां की थी, लेकिन विपक्ष की जो रणनीति थी, महागठबंधन की जो रणनीति थी, जो उत्तर प्रदेश की क्षेत्रीय जो दो सबसे बड़ी पार्टियां हैं और साथ में आरएलडी जो वहाँ की लोकल पार्टी है, इनके एक साथ चुनाव लड़ने पे मोदी की और अमित शाह की जो रणनीति थी वो फेल होती हुई नजर आई और पूरी तरह बहुत बुरी तरीके से कैराना और नूरपुर दोनों सीटें बीजेपी गंवा चुकी है। यानी 2019 के लिए विपक्ष की जो महागठबंधन की रणनीति है वो कहीं ना कहीं मोदी लहर पे कारगर होती नजर आ रही है, या फिर मोदी के विकास का एजेंडा जो लेके चल रहे थे उनके उस काम को भी पीछे छोड़ के मोदी लहर को पछाड़ती हुई नजर आ रही है। अगर ऐसे ही चलता रहा तो बीजेपी के लिए 2019 खासा मुश्किल नजर आता है, लेकिन किस रणनीति के साथ 2019 के लोकसभा चुनाव में बीजेपी उतरती है ये तो समय की बात है, लेकिन फिलहाल उपचुनाव के नतीजे बीजेपी के लिए मुश्किल खड़ी कर रहे हैं। हमारा ये video अगर आप फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें, यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में ही बेल आइकन का घंटा जो है उसे क्लिक करना ना भूलें ताकि हमारी न्यूज़ का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे।